बच्चे ट्रस्टी बनो। जो ट्रस्टी होता है, अब ट्रस्टी अर्थात क्या, किसे हम कहेंगे ट्रस्टी है? तो एक है गृहस्थी, एक है ट्रस्टी, एक है तुम्हारा है परायापन, एक होता है ना, तीन लेवल्स है। अब सोचो तो परायापन ये तो तुम्हारा है, मतलब ठीक है हम जितना हो सके करेंगे, बाकी तुम्हारा है, तो परायापन आ जाता है ना। और गृहस्थी मतलब मेरापन, और ट्रस्टी। तो अब तीनों में हमें देखना है, सोचो, इस पर विचार करो कि किसको कहेंगे ट्रस्टी। ठीक है, मुरली में सुनते हैं बारह बारह बीस। मीठे बच्चे, अपनी तकदीर ऊंच बनानी है तो कोई से भी बात करते देखते बुद्धि का योग एक बाप से लगाओ, अगर ऊंच तकदीर बनानी है तो। अच्छा, प्रश्न है, नई दुनिया की स्थापना के निमित्त बनने वाले बच्चों को बाप का कौन सा डायरेक्शन मिला हुआ है? नई दुनिया की स्थापना के निमित्त बनने वाले बच्चों को, अब हम ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज करने वाले हैं, वो हमारा रोल है, तो ऐसे बच्चों को कौन सा डायरेक्शन मिला हुआ है? क्या लगता है कौन से डायरेक्शन है बाबा के? है बाबा के डायरेक्शन? जो भी समझते मैं बाबा के नई दुनिया की स्थापना के निमित्त है।
कि बाबा कहता है कि ये होना तो है ही है।
यहाँ से कोई कनेक्शन नहीं, अपनी दिल इस पुरानी दुनिया में नहीं ल, मत लगाओ। तो एक तो कोई कनेक्शन नहीं है, है सिर्फ रूहानी कनेक्शन, सेवार्थ कनेक्शन है। ज, फिर दूसरा, अपने दिल इस पुरानी दुनिया से मत लगाओ। जांच करो थर्ड कि हम श्रीमत के बरखिलाफ कर्म तो नहीं करते, कोई भी कर्म श्रीमत के बरखिलाफ तो नहीं है। रूहानी सर्विस के निमित्त बनते हैं, जांच करो अपना। ओके, गीत है भोलेनाथ से निराला। तो चार बातें, चार क्वेश्चंस अपने आप को पूछो, कौन सा डायरेक्शन मिला हुआ है।
ओम शांति। अब गीत सुनने की कोई जरूरत नहीं रहती। गीत अक्सर करके भक्ति गाते हैं और सुनते हैं। तुम तो पढ़ाई पढ़ते हो, ये गीत भी बच्चों के लिए ही खास निकले हुए हैं। बच्चे जानते हैं हमारी तकदीर ऊंच बना रहे हैं। अब हमको बाप को ही याद करना है और दैवी गुण धारण करने हैं। अपना पोता मेल देखना है, जमा होता है या ना घाटा होता रहता है, या ना होता रहता है, मतलब घाटा होता रहता है। हमारे में कोई खामी तो नहीं है, जांच करो। अगर खामी है जिससे हमारी तकदीर में घाटा पड़ जाएगा तो उसको निकाल देना चाहिए। ऐसी कोई, ऐसा कोई संस्कार है जिसमें तकदीर में घाटा पड़ जाएगा तो निकाल लो। इस समय हर एक को अपनी तकदीर ऊंच बनानी है। देखो तकदीर तो हम हमेशा ही बनाते हैं, हर कोई आत्मा संकल्प करते ही अपना तकदीर बना रही है, लेकिन अभी कौन सी ऊंच तकदीर बनानी है। तुम समझाते हो हम ये लक्ष्मी नारायण बन सकते हैं। अगर सिवाय एक बाप के और कोई को याद नहीं करेंगे, कोई से बात करते देखते हुए बुद्धि का योग वहां एक का एक के साथ लगा रहे। ये अच्छा पुरुषार्थ है आज का है कि कोई से बात करते देखते देखते हुए बुद्धि का योग एक के साथ लगा रहे। पॉसिबल है कि बात करते हुए बाबा याद आए? तो आज सारे दिन जितनी बार जिसके साथ बात करेंगे पूरे दिन करते ही रहते हैं। बुद्धि योग एक के साथ बा, बाप बाप के साथ लगा रहे। हम आत्माओं को ही बाप को याद करना है। बाप का फरमान मिला हुआ है, सिवाय मेरे और कोई से दिल नहीं लगाओ। देखो ये शिक्षा नहीं है, it's an order, फरमान है। आज्ञा और फरमान में क्या फर्क है? आज्ञा और फरमान।
फरमान में फिर सजा मिलेगी ना, ऑर्डर हो।
सुप्रीम धर्मराज का, सुप्रीम शिव बाबा का, टीचर का, कि मेरे सिवाय कौन सा ऑर्डर है बाबा का कि सिवाय मेरे और कोई से दिल नहीं लगाओ और दैवी गुण धारण करो। बाप समझाते हैं तुम्हारे अभी चौरासी जन्म पूरे हुए हैं, अब फिर तुम जाकर पहले नंबर लो राजाई से, राजाई में। ऐसा ना हो राजाई से गिरकर प्रजा में चले जाओ, प्रजा में भी नीचे चले जाओ। नहीं, अपनी जांच करते रहो। ये समझानी बाप बिगड़ तो और कोई दे न सके। बाप को, टीचर को याद करने से डर रहेगा, ऐसा न हो हमको कोई सजा मिल जाए। भक्ति में भी समझते हैं ना कि पाप कर्म करने से हम सजा के भागी बन जाएंगे। बड़े बाबा के डायरेक्शन तो अभी ही मिलते हैं, जिसको श्रीमत कहते हैं। बच्चे जानते हैं कि श्रीमत से हम श्रेष्ठ बनते हैं। अपनी जांच करनी है, कहाँ कहाँ हम श्रीमत के बरखिलाफ तो कुछ करते नहीं है, अगेंस्ट तो नहीं कर लेते हैं। जो बात अच्छी न लगे वह करनी नहीं चाहिए। अच्छे बुरे को तो अब समझते हो, श्रीमत के बरखिलाफ। अब कौन सा है वो श्रीमत के बरखिलाफ? क्योंकि पता चलता है ना कि ये बात ठीक नहीं है। इतना एक्चुअली श्रीमत को भी वो ही पालन कर सकता है, या श्रीमत के क्या-क्या श्रीमत के अंडर में आता है कैटेगरी में, जो रेगुलर मुरली सुनते हैं, शुरू से मुरली सुनते हैं विशेषकर, क्योंकि सारे डायरेक्शंस आ जाते हैं उसमें। सारे मैंने पूरे वो होता है ना, पूरा वो पेज पढ़ लिया प्रेसिडेंट के ऑर्डर्स का, और हम लास्ट डायरेक्शन में अगर पहुंचे तो क्या हो जाएगा फिर? तो टेन डायरेक्शंस थे, नाइन्थ डायरेक्शन में पहुंचेंगे तो क्या हो जाएगा? फिर तो क्या मिस मिस तो क्या मतलब ऑर्डर्स ही तुमको पता नहीं है।
मिस हो जाएंगे ना। हम्म।
मिस तो बहुत सिंपल वर्ड है।
हम्म।
तो फिर तो ऑर्डर्स ही पता नहीं हो तो फिर तो ये तो बहुत बड़ा गड़बड़ है ना, खुद के लिए नुकसान है। जैसे वो नहीं होता है रूल्स रेगुलेशंस बताते जाते उस, बताते हैं उस समय सब कान खोलकर सुन लो। <laughs> तो उस समय सुनना जरूरी है। तो बाबा कहते हैं तो इसलिए जो फिर उसमें पता चलता है कि जो बात अच्छी ना लगे वो करनी नहीं चाहिए। अच्छे बुरे का तो सब समझते हैं, आगे नहीं समझते थे। अभी तुम ऐसे कर्म सीखते हो जो फिर जन्म जन्मांतर कर्म अकर्म बन जाते हैं। इस समय तो सब में पांच भूत प्रवेश है। अब अच्छी रीति पुरुषार्थ कर कर्मातीत बनना है, दैवी गुण भी धारण करने हैं। समय नाजुक होता जाता है, दुनिया बिगड़ती जाती है, दिन प्रतिदिन बिगड़ती ही रहेगी। अब ये डायरेक्शन है आज, दिन प्रतिदिन बिगड़ती रहेगी। एक्सपेक्ट कर सकते कि ये वेव निकल जाए फिर बाद में दुनिया ठीक हो जाएगी?
भगवान का डायरेक्शन। देखो जो बाबा कंफर्म कह देते हैं कि बच्चे ये तो ऐसा होगा ही, तो ये ये डायरेक्शन है, ऑर्डर है। और भगवान कह रहा है इस दुनिया से तुम्हारा जैसे कि कनेक्शन ही नहीं है, तुम्हारा कनेक्शन है ही नहीं दुनिया से जो स्थापन हो रहा है। तुम जानते हो हम निमित्त बनते हैं नई दुनिया स्थापन करने, तो जो एम ऑब्जेक्ट सामने है उन जैसा बनना है, कोई भी आसुरी गुण अंदर न हो। रूहानी सर्विस में लगे रहने से उन्नति बहुत होती रहेगी। प्रदर्शनी म्यूजियम आदि बनाते हैं, समझते बहुत लोग आएंगे, उन्हों को बाप का परिचय देंगे, फिर वह भी बाप को याद करने लग पड़ते हैं, वो जो आते हैं उसमें। तो बाबा कहते हैं सारा दिन यही ख्यालात रहे। कौन सा? से, आ, आज कौन कौन से ख्यालात रखने हैं सुनो सब सेवाधारी बाबा के बच्चे। सेंटर खोल सर्विस को बढ़ाए, ये रतन सब तुम्हारे पास है। किसी के पास कोई चीज ज्यादा हो जाती है ना, वैसे भी बहुत सारे जैसे घर में आम आ जाते हैं तो एक कमेंट कर लेते हैं, दुकान लगा दो। <laughs> बहुत सारे आ गए हैं, बहुत सारे घी के डब्बे आ गए, तो कह देते ना दुकान लगा दो। तो अभी हमारे पास कितने रतन जमा हो गए, बहुत हो गए। तो बाबा कहते हैं फिर हमारा दुकान क्या है, सेंटर, सेंटर खोल सर्विस को बढ़ाए। ये रतन सब तुम्हारे पास है। बाप दैवी गुण भी धारण कराते हैं और खजाना देते हैं। तुम यहाँ बैठे हो, बुद्धि में है सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं, पवित्र भी रहते हैं। मनसा वाचा कर्मणा कोई बुरा कर्म न हो, उसकी पूरी जांच करनी है, करनी होती है। बाप आई है पतितों को पावन बनाने, उसके लिए युक्तियां भी बतलाते रहते हैं, उसमें ही रमण करते रहना है। सेंटर खोल बहुतों को निमंत्रण देना है, प्रेम से बैठ समझाना है। देखो जीके में भी शुरू में जब गीता पाठशाला चलती थी सुनीता बहन के घर, तो हमको लगा कि चलो सेट हो गया, सब कुछ ठीक चल रहा है, सुबह सुबह क्लास हो जाती है, सब आ जाते, हो गया। मतलब थोड़ा सॉर्ट ऑफ संतुष्टि आ गई थी कि ठीक है चल रहा है चल रहा है। पर बाबा को तो ज्यादा मतलब आगे का ख्याल है ना, तो फिर बाबा ने सेवाधारी बच्चों को टच किया, तो फिर बाद में फिर वो एक स्थान लिया सेंटर। बेशक देख रहे थे लेकिन इतना, क्योंकि सेट हो गया था ना, तो सोचा चलता है, चल रहा है, अच्छे से चल रहा है। लेकिन बाद में जो सेवा बढ़ी तो बहुत फर्क पड़ा। सुबह पूरा फुल फ्लेज्ड होने से शाम को भी क्लासेस। तो बाबा यही कहते हैं कि सेंटर खोल बहुतों को निमंत्रण देना है, प्रेम से बैठ समझाना है। यह पुरानी दुनिया खत्म होनी है, पहले तो नई दुनिया की स्थापना बहुत जरूरी है। स्थापना होती है संगम पर, यह भी मनुष्य को पता नहीं है कि अब संगम युग है, यह भी समझाना है। नई दुनिया की स्थापना, पुरानी दुनिया का विनाश, उसका अब संगम है। नई दुनिया की स्थापना श्रीमत पर हो रही है। सिवाय बाप के और कोई नई दुनिया के स्थापना की मत देंगे नहीं। सतयुग आ रहा है, कलयुग जा रहा है, कई जगह ऐसे लगे हुए हैं ना बोर्ड्स, ये कौन से गुरुजी के मत वाले जो भी, लेकिन उसका कैसे है, प्रोसीजर क्या है, तो वो तो बताओ। तो ये सिवाय बाप के कोई दे न सके। बाबा कह रहे बाप ही आकर तुम बच्चों से नई दुनिया का उद्घाटन कराते हैं, अकेले तो नहीं करेंगे ना, सब बच्चों की मदद लेते हैं। वो लोग उद्घाटन करने के लिए मदद नहीं लेंगे, आकर कैंची से रिबन काटेंगे। <laughs> जो जो उद्घाटन के लिए जिनको बुलाते हैं वो मदद थोड़ी देते हैं, उनको तो ऐसा वीआईपी बुला लेते हैं, बस काट लेंगे। बाबा तो यहाँ खुद करते हैं और फिर आ, मतलब बच्चों की मदद लेते हैं। यहाँ तो वह बात नहीं है। इसमें तुम ब्राह्मण कुल भूषण मददगार बनते हो। सब मनुष्य मात्र रास्ता बिल्कुल मूंझे हुए हैं। पतित दुनिया को पावन बनाना यह बाप का ही काम है। बाप ही नई दुनिया की स्थापना करते हैं, जिसके लिए रूहानी नॉलेज देते हैं। तुम जानते हो बाप के पास नई दुनिया के स्थापना करने की युक्ति है। भक्ति मार्ग में उनको पुकारते हैं ना कि हे पतित पावन आओ। भल शिव शिव की पूजा भी करते हैं, परंतु यह परंतु जानते नहीं कि पतित पावन कौन है। दुख में याद तो करते हैं, हे भगवान हे राम याद करते हैं। राम भी निराकार कोई कहा जाता है, निराकार कोई उच्च भगवान कहते हैं, परंतु मनुष्य मूंझे हुए हैं, बाप ने आकर निकाला है। जैसे निराकार का वर्णन सब जगह है शास्त्रों में, राम रामायण में कितना निराकार का वर्णन है। तो बिनु पग चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु कर्म करई विधि नाना, आनन रहित सकल जग भूख, मतलब बहुत सारे ऐसे वर्णन हैं।
तो लेकिन और फिर राम को कह दिया तो फिर मूंझ गए ना कि भाई अब जैसे शरीर को मैं आत्मा कह दूं तो चाहे वो फिर डिवाइन फिगर ही क्यों बता बताया गया है, लेकिन डिवाइन फिगर और सुप्रीम फिगर दो कैटेगरी है ना। हम नहीं कहते कि नहीं है, लेकिन सुप्रीम सुप्रीम है, डिवाइन डिवाइन है। डायरेक्टर को तो चेयरमैन नहीं कह सकते। तो बाबा कहते हैं निराकार कोई उच्च भगवान कहते हैं, मूंझे हुए हैं। जैसे फॉगी में मनुष्य मूंझ जाते हैं ना, ये तो है बेहद की बात, बहुत बड़े जंगल में आकर पड़े हैं। तुमको भी बाप ने फील कराया है कि हम क्या फील कराया, बाबा का ज्ञान हमें क्या फील कराता है, हम किस जंगल में पड़े थे। <laughs> दुनिया की फीलिंग्स वैसे भी जंगल वाले लगती है, और जहाँ कंफ्यूजन है वो जंगल टाइप लगता है। यह भी अब पता पड़ा है कि ये पुरानी दुनिया है, इसका भी अंत है। मनुष्य तो बिल्कुल रास्ता जानते ही नहीं है, बाप को पुकारते रहते हैं। तुम अभी पुकारते नहीं हो। पुकारने के वर्ड्स कौन से हैं हमारे? दुनिया के पुकारने के वर्ड्स।
हे भगवान।
हम्म, जो ब्राह्मणों की भाषा में कि हे भगवान वर्ड, हे बाबा, हे प्रभु, हे अल्लाह, हे वर्ड यूज ही नहीं करना है। सबको याद है ना ब्राह्मणों की भाषा, भूल तो नहीं गए? वैसे वो सारे जो हमने चार्ट किए उसकी कॉपी होनी चाहिए सबके पास। कैसे? ताकि भूल, इतना अच्छा पुरुषार्थ किया है कॉपी सारी, वेरी गुड, एक ही जन के पास है कॉपी, जिसको चाहिए वे वो हमारे पास पूरे फोल्डर्स है पूरा ए टू जेड जब से स्टार्ट किया तब, ताकि याद रहे कि ये सब हमारे नियम है। तो बाबा कहते हैं इसका भी, तो तुम अभी पुक, बाप को पुकारते रहते, तुम अभी पुकारते नहीं हो, तो फिर हम क्या करते हैं? वो पुकारते मतलब वेटिंग पीरियड है, आश लगाए बैठे, होपिंग पीरियड है उनका। और हम क्या करते हैं, बाबा सामने है, बाबा चलो, बाबा उठो। आज तो बाबा ने कहा जितनी बार बात करते उतनी बार बाबा की याद, बाबा की फीलिंग। तो ये डिफरेंस है सामने और वेट करना। तुम बच्चे अभी तुम बच्चे ड्रामा के आदि मध्य अंत को जानते हो, सो भी नंबर वन, जो जानते वो बहुत खुशी में रहते, औरों को भी रास्ता बताने में तत्पर रहते हैं। बाप तो कहते रहते हैं, आज बाबा का, बाबा की लहर है, क्या लहर है?
दो तीन दो बार पहले कह दिया। बच्चे बड़े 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 सेंटर खोलो, सेंटर खोल, एक तो ज्ञान बांटो, रतन बांटो, तुम्हारे पास बहुत हो गए।
किसी को याद नहीं।
तो बड़े बड़े सेंटर खोलो, चित्र तो बड़े बड़े होंगे तो मनुष्य सहज समझ सकेंगे। बच्चों के लिए मैप्स जरूर चाहिए, बताना चाहिए यह भी स्कूल है, यहाँ के ये वंडरफुल मैप्स है। उन स्कूलों के नक्शों में तो होती है ना हद की बातें, यह है बेहद की बात। हमारे मैप्स है, मनोज भाई बताए
बाबा के चित्र।
चित्र, अच्छा, और चित्रों में भी मैप्स है हमारा, फिर ऊपर जाना है, ठीक है। जो नए नए बच्चे हैं सबके पास मैप्स है, मैप जरूरी होता है, वो नेविगेशन मैप नहीं चलेगा, वो ये मैप चाहिए उसमें। और वैसे ये जो बाबा के मैप्स है ना, सब जो भी नए बच्चे भी है, बेशक आप लोगों ने ऑनलाइन किया है, लेकिन ये सेवन डेज का बुक रहना चाहिए साथ में, because ये बेसिक है, फाउंडेशन है, इसमें सारा मैप्स है, तो सबके पास ये किताब होनी चाहिए। जो सेंटर पे आते हैं, कोर्स किया उन लोगों ने तो लिया हुआ है, पर जिन्होंने नहीं वैसे किया है तो भी रखे अपने पास, मंगवा ले। तो बाबा कहते हैं बच्चों के लिए मैप्स जरूर चाहिए, बताना चाहिए ये स्कूल है, ये भी स्कूल है, कैसे पता चलेगा हमारा बस्ता, कैसे पता चलेगा? मैप चाहिए ना उसमें, स्कूल नोटबुक। यहाँ के वंडरफुल मैप्स हैं, उन स्कूलों के नक्शे में तो होती है हद की बात, यह है बेहद की बात। यह भी पाठशाला है जिसमें बाप हमको सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज बताए और लायक बनाते हैं। मनुष्य से देवता बनने की यह ईश्वरीय पाठशाला है। लिखा हुआ भी है ईश्वरीय विश्वविद्यालय, यह है रूहानी पाठशाला। सिर्फ ईश्वरीय विश्वविद्यालय भी मनुष्य समझ नहीं सकते हैं। अभी तो बिल्कुल ही नहीं बोले ईश्वरीय विश्वविद्यालय, ये बात ओनली ईश्वरीय विश्व, क्योंकि ये जो शंकर पार्टी है ना, उन लोगों ने नाम ही इस तरह से लिखा हुआ है ईश्वरीय विश्वविद्यालय, उनका वो उसी तरह से करते। तो हम ब्रह्मा कुमारीज कहते हैं।
अ, दीदी कोई एडवांस पार्टी भी है क्या अपने इसमें?
यूनिवर्सिटी भी लिखना चाहिए, पहले तो लिखना नहीं चाहिए बिल्कुल ही, क्योंकि उन्होंने वर्ड यूज किया हुआ है ईश्वरीय विश्वविद्यालय। उन दिनों बहुत हुआ था ना हमारे कितने कई सेंटर्स पर, जब उनका स्कैम हुआ तो हमारा दिल्ली के कई सेंटरों पर ऐसे सीबीआई आई थी कई जगह, क्योंकि सेम बहनें, वही कंसेप्ट है, कुमारियाँ आती है वहां भी ये, लेकिन बहुत गड़बड़ होता था। तो पूरे सेंटर्स को अलर्ट कर दिया था कि भाई आएंगे आप लोग, एंटरटेन अच्छे से करो उसको।
तो बाबा कहते हैं यह है रूहानी पाठशाला, सिर्फ ईश्वरीय विश्वविद्यालय कहने से मनुष्य समझ नहीं सकते, यूनिवर्सिटी भी लिखना चाहिए। ऐसा ईश्वरीय विश्वविद्यालय कोई है नहीं। बाबा ने कार्ड्स देखे थे, कुछ अक्षर भूले हुए थे। बाबा ने कितनी बार कहा है प्रजापिता अक्षर जरूर डालो, देखो फिर प्रजापिता ये भी अक्षर डालो, फिर भी बच्चे भूल जाते हैं। लिखत पूरी होनी चाहिए। सबको पता है ना फुल नेम हमारा, पदम भाई फुल नेम, फुल नेम कौन सा है इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय का? हाँ बोलो, किसको पता है? सुमन बहन? <laughs> हाँ बोलो गुलाब भाई।
प्रजापिता ब्रह्मा।
हम्म प्रजापिता
पिता ब्रह्मा कुमारी विश्वविद्यालय।
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय।
हम्म ये फुल नेम है। तो बाबा कहते हैं पूरा नाम बाप बच्चे लिखते नहीं बड़ा के कारण, तो शॉर्ट फॉर्म है ब्रह्मा कुमारी। तो बच्चे जो सर्विस पर, तो जो मनुष्य को पता पड़े कि ये ईश्वरीय बड़ी कॉलेज है, लिखत पूरी होनी चाहिए। बच्चे जो सर्विस पर उपस्थित है, जो अच्छे सर्विसेबल है, उन्हों को भी दिल में रहता है कि हम फलाने सेंटर को जाकर उठाए, ठंडा पड़ गया है, उनको जगाए। जो सर्विसेबल बच्चे उनको, उन्हों उन दिनों तो बहुत सेंटर कम भी थे ना, तो जो सर्विसेबल है उनको ख्याल आता था कि जाए वहां और आना चाहिए, उनको जगाए, क्योंकि माया ऐसी है जो घड़ी घड़ी सुला देती है। चलो ये तो ठीक है, कोई सर्विसेबल है, कोई ऐसे भी है जो आ, मतलब स्टूडेंट्स में भी लगता है कि ये बच्चा बहुत दिनों से दिख नहीं रहा है। अब तो सभी को सबका पता है कौन कौन आता है कौन नहीं आता है, सबके पास सबकी लिस्ट है। तो फिर लगता है कि ये नहीं आ रहा है, हमें इतना सपोज नहीं भी याद रहता है, अब आपको पता है आपके हम जिन्स है, जगाओ उनको अपने आप। तो जो ठंडे पड़ गए उनको जगाओ, क्योंकि माया ऐसी है जो घड़ी घड़ी सुला देती है। मैं स्वदर्शन चक्रधारी हूँ ये भी भूल जाते हैं। माया बहुत अपोजिशन करती है। तुम युद्ध के मैदान में हो ना, माया माथा मोड़ कर उल्टे तरफ न ले जाए, उसकी बड़ी संभाल करनी है। माया के तूफान तो बहुत सभी को लगते हैं, छोटे अथवा बड़े, सब युद्ध के मैदान में हो। पहलवान को माया के तूफान हिला न सके, वह अवस्था भी आने वाली है। बाप समझाते हैं समय बड़ा खराब है, हालतें बिगड़ी हुई है, राजाई तो सब खत्म हो जानी है, सबको उतार देंगे, फिर प्रजा का प्रजा पर राज्य सारी दुनिया में हो जाएगा। तुम अपनी नई राजाई स्थापन करते हो तो यहाँ राजाई का नाम भी खत्म हो जाएगा। देखो कब बाबा ने ये बातें कही थी।
कि पहले राजा ही सबकी चली जाएगी, फिर प्रजा का प्रजा पर राज्य हो जाएगा, क्योंकि राजा ही वर्ड खत्म हो जाएगा तब राजा ही एस्टेब्लिश होगी। पंचायती राज्य होता जाता है। जब प्रजा का राज्य हो तब तो आपस में लड़े झगड़े, राजा हो तो इतना प्रजा का राज्य होगा तब लड़ेंगे। स्वराज्य अथवा राम राज्य तो वास्तव में है नहीं, इसलिए सारी दुनिया में झगड़े ही होते रहते हैं। आजकल तो हंगामा सब जगह है। तुम जानते हो हम अपनी राजा ही स्थापन कर रहे हैं। तुम सबको रास्ता बताते हो। बाप कहते हैं मामे कम याद करो, बाप की याद में रहे, औरों को भी ये समझाना है। देही अभिमानी बनो, देह अभिमान छोड़ो। ऐसे नहीं कि तुम्हारे में सब देही अभिमानी बने हैं, नहीं, बनने का है। तुम पुरुषार्थ करते हो, औरों को भी कराते हो, याद करने की कोशिश करते हैं, फिर भूल जाते हैं। पुरुषार्थ यही करना है। मूल बात है बाप को याद करना। बच्चों को कितना समझाते हैं, नॉलेज बहुत अच्छी मिलती है। मूल बात है, पहले बोला मूल बात है बाप को याद करना, फिर अब बाबा कहते हैं मूल बात है पवित्र रहना। बाप पावन बनाने आए हैं ना, तो फिर पतित नहीं बनना है। याद से ही तुम सतो प्रधान बन जाएंगे, ये भूलना नहीं है। माया इसमें ही विघ्न विघ्न डाल भुला देती है। रात दिन ये तात रहे, हम बाबा को याद कर सतो प्रधान बने। याद ऐसी पक्की होनी चाहिए, क्या लेवल तक रीच करना है याद की, बोलो जो अच्छे पुरुषार्थी है बताएंगे। याद ऐसी पक्की होनी चाहिए, किस लेवल तक याद होनी चाहिए, बोलो भाई,
नष्ट मोह स्मृति स्वरूप।
बोलो। गुलाब भाई को बोलना है। जो
याद ऐसी हो, माया कुछ हिला ना सके किसी को।
पिछाड़ी में, देखो याद की बात है ना, जो पिछाड़ी में सिवाय एक बाप के और कोई भी याद न पड़े, <laughs> सिर्फ बाबा। ऐसे any given point of time में कोई ऐसी परिस्थिति आई, मेरा फर्स्ट संकल्प बाबा का चलता है, बाबा बहुत अच्छा हुआ, या तो ड्रामा का चले, ड्रामा बहुत अच्छा, बाबा, या कुछ हेल्प चाहिए तो पहले बाबा याद आता है, कुछ अच्छी गुड न्यूज शेयर करनी है वो फर्स्ट बाबा के लिए होता है।
ये ये मदद मदद बहुत मिलती है, पहला याद आए तो।
हाँ, मदद मिलती।
बाबा की मदद मिल जाती है।
हम्म, पहले बाबा की याद, ये लिटमस टेस्ट है हमारे याद की, कि सिवाय बाप के और कोई भी याद न पड़े। फिर बाबा जो भी निमित्त, ठीक है बाबा, फिर हमें फोन करना होगा, वो एक अलग बात है। तो आधार ने, अ, अ, बाबा प्रदर्शनी में भी पहले पहले ये समझाना चाहिए। देखो ऐसी पक्की होनी चाहिए, सिवाय बाप के और कोई भी याद न पड़े। पहले पहले ये समझना चाहिए कि यह है सब सबका बाप, ऊंचते ऊंच भगवान, सबका बाप पतित पावन सदगति दाता यह है, यही स्वर्ग का रचयिता है। अभी तुम बच्चे जानते हो बाप आते ही है संगम युग पर, बाप ही राजयोग सिखलाते हैं। पतित पावन एक के सिवाय दूसरा कोई हो नहीं सकता। पहले पहले तो बाप का परिचय देना पड़ता है। अब एक एक को ऐसे एक चित्र पर बैठ समझाओ तो इतनी भीड़ को कैसे समझा सकेंगे? परंतु पहले पहले बाप के चित्र पर समझाना मुख्य है, समझाना पड़ता है। भक्ति है अथा, ज्ञान तो है एक। देखो ऑलवेज किसी का, किसी के बारे में किसी को पूरा बोल, बोलने देने के पहले सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन किया जाता है, फर्स्ट परिचय दिया जाता है उसका, पहला परिचय। तो इसी तरह हमको पूरा ज्ञान सुनाना, इतनी बड़ी प्रदर्शनी समझाना है पूरा। पहले उसको बाबा के चित्र पर ले जाओ, उसका इंट्रोडक्शन दो कि इसका है पूरा ये सब। वो होता है ना, ये कहाँ था, जितने भी हॉस्पिटल्स है या बड़े-बड़े यूनिवर्सिटीज है, तो जो मेन इनके फाउंडर्स होते हैं, तो ये तो उसका क्या है, फोटो एकदम सामने ना। वो एस्कॉर्ट्स हॉस्पिटल में गए थे तो वो पूरा वो जो ऑर्गेनाइजर्स जो थे, मतलब जो इस हॉस्पिटल के मेन ओनर्स जो होते हैं, तो उनका पूरा वहाँ सामने रहता है ना बड़ा सारा। तो मतलब पहला उनका इंट्रोडक्शन कि पता चले कि इसका है ये। तो प्रदर्शनी में भी ऐसा हो तो ये समझाना है, सबका बाप पूछते उस भगवान है, सबका बाप पतित पावन सदगति दाता यह है। पर्टिकुलरली आज के समय में जहाँ इतने सारे बिलीफ्स हैं परमात्मा के, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यही स्वर का रचयिता है। अभी तुम बच्चे जानते हो बाप आते ही संगम पर, बाप ही राजयोग सिखलाते हैं। पतित पावन एक के सिवाय दूसरा कोई हो नहीं सकता। पहले पहले तो बाप का परिचय देना पड़े। अब एक एक को ऐसे एक चित्र पर बैठ समझाओ तो इतनी भीड़ को कैसे समझा सकेंगे? परंतु पहले पहले बाप के चित्र पर समझाना मुख्य है, समझाना पड़ता है। भक्ति है अथा, ज्ञान तो है एक। बाप कितनी युक्तियां बच्चों को बतलाते रहते हैं।
पतित पावन एक बाप है, द्वाप रास्ता भी बताते हैं। अच्छा, गीता कब सुनाई ये भी किसको पता नहीं है। द्वापर युग को कोई संगम युग नहीं कहा जाता है। युगे युगे तो बाप नहीं आते हैं, हर समय आते रहे, ये भी ठीक नहीं है, उसकी वैल्यू भी नहीं है। और इतने छोटे छोटे काम के लिए आ जाए वो, मतलब एक तो बहुत बार आ जाए और फिर छोटे छोटे काम के लिए आ जाए, तो उसकी क्या रही फिर, उसकी वैल्यू क्या रही? तो इसलिए युगे युगे बाप नहीं आता है। और द्वापर युग में आ जाए बाबा, वो तो हमने डिस्कस किया कितनी बार, छोटी सी बीमारी हो, कट लग गया हो और आप जाओ एमडी डॉक्टर के पास, तो वो भी फायदा नहीं उसका। और दूसरा, अगर उस समय बाबा आ जाते द्वापर युग में, तो हिस्ट्री कब सुनाई जाती है, पूरी स्टोरी कब सुनाई जाती है? एंड में। उस समय आ जाएगा तो स्टोरी क्या सुनाएंगे बाबा? इंटरवल में क्या स्टोरी सुनाएंगे? एक्चुअल तो स्टोरी शुरू ही होती है इंटरवल के बाद, ऐसा ही होता है ना फिल्मों में कि रियल स्टोरी कब शुरू होती है। भाई अब देखो, अब एक्चुअली है, क्योंकि उस समय के बाद से ही तो रहस्य, वो अंत के रहस्य खुलने हैं। तो इसलिए बाबा द्वापर युग में आएगा नहीं आएगा? क्लियर है ना सभी को, कंफर्म्ड है। तो एक ही बार आएगा और वो भी एकदम अति के समय आएगा। युगे युगे तो बाप नहीं आते, मनुष्य तो बिल्कुल भूमुंजे हुए हैं, सारा दिन यही ख्यालात चलते हैं, कैसे कैसे समझाया जाए, बाप को डायरेक्शन देने पड़ते हैं। टेप पर भी मुरली पूरी सुन सकते हैं। कोई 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 कहते हैं टेप द्वारा हम सुन रहे हैं, तो क्यों ना डायरेक्ट जाकर सुने, इसलिए सम्मुख आते हैं बाबा की। तो फर्स्ट मुरली थी जानकी दादी का स्टोरी है ना, इसके ऊपर
बोले कि पूरा एज it is नहीं जाती है, बाबा बाबा कट जाता है, बाबा बीच बीच में जो मीठे
अहमदाबाद में थी। तो फिर वो टेप आई बाबा के पास, तो बाबा को पत्र लिखा, सेवा पे तो बाबा भेजते थे, बोला फर्स्ट मुरली डायरेक्ट बाबा, जो बाबा के सम्मुख सुने वो। सेकंड है टेप टू नंबर की, थर्ड है फिर वो प्रिंटेड कॉपी आती है। थर्ड ये प्रिंटेड कॉपी का भी बोला है, कई बोलते चलो हम सेंटर पे जाके सुनते हैं, मतलब वैसे सुनते हैं किसी के थ्रू। और फोर्थ है वो कॉपी, प्रिंटेड कॉपी।
बाबा को बोला, बाबा मैंने, हम तो मुरली सुनते ही नहीं है, यही बोल दिया। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट नहीं सुन रहे, सम्मुख सुन रहे। तो बाबा बाबा वर्ड कट जाता है जब ये प्रिंटेड आती है ना, कितना बाबा बीच में बोलते हैं बाबा बाबा, तो वो सारा कट हो जाता है। तो बाबा कहते हैं अच्छा अब तो है ऑनलाइन। वैसे अव्यक्त बाप दादा जब आते हैं और बाबा को जब पता चला कि इस तरह ऑनलाइन होती है, तो बाबा कहते हैं देखो कितनी अच्छी बेहद की सेवा हो रही है। मतलब डायरेक्ट बाबा के महावाक्य ऑल ओवर सुनते हैं हम एट अ टाइम। कोई कोई कहते टेप द्वारा हम सुन रहे हैं, क्यों ना डायरेक्ट जाकर सुने। डायरेक्ट की फीलिंग तो बहुत डिफरेंट है ना। जो एक्सप्रेशंस हमको सामने देखने को मिलते हैं और जिस एक्सप्रेशन से हमको शिक्षा मिलती है, वो एक्सप्रेशंस टेप में नहीं मिल सकते। एक बार बाबा ने, अव्यक्त बाप दादा आए हुए थे, दादियों ने खिलाया तो आम खिलाया, तो मतलब बाबा को खिलाते हैं ना बाद में, तो ओ, कट के होता है छोटे छोटे, आप लोगों ने पता नहीं देखा होगा, छोटे छोटे। तो बाबा को खिलाया दो तीन, बहुत खट्टा था एक्चुअली। तो फिर बाबा ने मतलब रोका, फिर बाबा यहाँ वहां देखने लग गए। तो जो बहन निमित्त थी, जो छोटी बहन काट के लाई थी, बाबा ने उसको बुलाया और बाबा ने उसको आम खिलाया। वो वो खाई, बोले अरे बाबा ये तो बहुत खट्टा है, उठा के लेके गई। और फिर अब ये एक्सप्रेशन क्या बाबा ने सिखाया इसमें? हमको अगर थाली में हमारी अकॉर्डिंग ऐसी चीज आ जाए, क्या करेंगे अजय भाई आप? क्या शिक्षा मिली हमको? कितना कुछ हम के, हाँ, कितना कुछ
पहले किचन में बनाने वाले को खिलाऊं।
चेक करके।
बोलेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। बाबा ने खा लिया पूरा एक आम खाया पूरा, मतलब थोड़ा सा ही बचा, फिर बाबा ने बुलाया। तो ये है, तो ये एक्सप्रेशंस हमको ऐसे वैसे नहीं मिलता है, मुरलियों में खाली टेप द्वारा नहीं सुनने को मिलता, बहुत सारे। इसलिए हम जब बाबा के सम्मुख सुनते हैं, हम सोचते हैं कि चलो सुन लेंगे ना कभी भी, लेकिन नहीं, एक होता है ऑनलाइन, चलो ठीक है, और उसके बाद भी सम्मुख जब हम सुनते हैं उसमें तो खैर और भी होता है।
तो बाबा कहते हैं क्यों ना डायरेक्ट जाकर सुने, इसलिए सम्मुख आते, बच्चों को बहुत सर्विस करनी है, रास्ता बताना है, प्रदर्शनी में आते, अच्छा अच्छा भी कहते, फिर बाहर जाने से माया के वायुमंडल में सब उड़ जाता है, सिमरन ही नहीं करते, उनकी फिर पीठ करनी चाहिए। बाहर जाने से माया खींच लेती है, वो गरक धंधों में लग जाते हैं। इसलिए मधुबन का गायन है। तुमको भी अब समझ मिली है, तुम, तुम वहां भी जाकर समझाएंगे गीता का भगवान कौन है। आगे तो तुम भी ऐसे ही जाकर माथा झुकाते थे, अभी तो तुम बिल्कुल बदल गए हो, भक्ति छोड़ दी है। तुम अभी मनुष्य से देवता बन रहे हो, बुद्धि में सारी नॉलेज है। और क्या जाने प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियां कौन है, तुम समझाते हो। वास्तव में तुम भी प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारी हो। इस समय ही ब्रह्मा द्वारा स्थापना होती है, हो रही है। ब्राह्मण कुल भूषण भी चाहिए ना, संगम पर ही ब्राह्मण कुल होता है। आगे ब्राह्मणों की चोटी मशहूर थी, चोटी से या जनेऊ से पहचाने जाते थे कि यह हिंदू है। ब्राह्मणों की चोटी, आजकल तो ब्राह्मण चोटी लग पता नहीं करते हैं, लेकिन फैशन भी हो गया है चोटी रखने का। कई जगह देखा हमने, यहाँ वहाँ, भाई दूसरे की निशानी है, तुम हमने तुमने क्यों लगा दी है, ब्राह्मणों की निशानी है। तो बाबा कहते हैं कि ब्राह्मणों ने नई दुनिया स्थापन की है, तो ब्राह्मणों की निशानी चोटी से या जनेऊ से पहचानते थे कि यह हिंदू है। अब वह तो निशानियां भी चली गई है। अभी तुम जानते हो हम ब्राह्मण हैं। ब्राह्मण बनने के बाद फिर देवता बन सकते हैं। ब्राह्मणों ने नई दुनिया स्थापन की है, योग बल से सतो प्रधान बन रहे हैं। अपनी जांच रखनी है। एक एक आत्मा जो अपना पुरुषार्थ कर रही है और चेंज कर रही है, वो एक एक मिनट दे रही है न्यू कंस्ट्रक्शन के लिए, एक एक ईंट दे रही है बाबा के इस यज्ञ के लिए। तो बाबा कह रही है अच्छा अपनी जांच रखनी है, कोई भी आसुरी गुण ना हो, लून पानी नहीं बनना है। यह तो यज्ञ है ना, यज्ञ से सबकी संभाल होती रहती है। यज्ञ में संभालने वाले ट्रस्टी भी रहते हैं। यज्ञ का मालिक है, मालिक तो है शिव बाबा, ये, ये ब्रह्मा भी ट्रस्टी है। तो यज्ञ की संभाल करनी पड़ती है। तो तुम बच्चों को बाबा का यज्ञ है ना, ये सब जितने भी बाबा के घर है वो सब यज्ञ है। अब जो हम पहले लौकिक में पहले हमारे घर थे, अभी तो हम आपके घर है कोई?
अभी तो फीलिंग है ना कि मेरा घर, मेरा घर आया तो यज्ञ नहीं हुआ, फिर हम यज्ञ में नहीं रहते। तो बाबा का घर है, मतलब फीलिंग हो कि मैं बाबा के घर में, तो फिर उसकी प्रोटेक्शन है। और दूसरा तो बाबा ने कहा ये ब्रह्मा भी ट्रस्टी है, यज्ञ, तो जो यज्ञ की संभाल करनी पड़ती है, और यज्ञ तुम बच्चों को जो चाहिए यज्ञ से लेना है। यज्ञ की फीलिंग होगी ना तो बाबा का घर है, कभी भी उसमें कमी नहीं आएगी, हमेशा भरपूरता रहेगी। और दूसरा यज्ञ ट्रस्टी समझ के करना। अगर मैं ट्रस्टी की फीलिंग है तो इसमें तो सभी का हाथ उठेगा कि ट्रस्टी हूं मैं। ट्रस्टी मतलब वो बाबा का यज्ञ है, और जब बाबा का यज्ञ है, ट्रस्टी है, तो अ, वो उसमें मेरापन और दूसरा मेरे अकॉर्डिंग चले, बाबा की श्रीमत अकॉर्डिंग चले, तो फिर वो ट्रस्टी हुआ ना। ट्रस्टी क्या करता है, सभी मानते हैं ना कि हम ट्रस्टी हैं। गृहस्थी, ट्रस्टी और परायापन। पराया बोले तो ठीक है, वो तो उसका है, और गृहस्थी मतलब मेरा है, मेरा घर है, मेरे अकॉर्डिंग चलेगा। और ट्रस्टी मीन्स जो ट्रस्ट के नियम है उस अकॉर्डिंग चलेगा। ट्रस्टीज होते हैं तो उसके अकॉर्डिंग चलता है। तो बाबा के घर के हम ट्रस्टी हैं। और फिर चाहे बाबा का जो भी यज्ञ है वो तो खैर उसमें तो क्लियर है कि हम ट्रस्टी हैं। और ट्रस्टी अगर हम अपने आप को ये टाइटल देते हैं तो ट्रस्टी सिर्फ चीजों के स्थान के ट्रस्टी, शरीर के भी ट्रस्टी, और नेक्स्ट है टाइम के भी ट्रस्टी। मेरा टाइम नहीं कि ऐसे ही वेस्ट कर दे। ट्रस्टी मतलब क्या कि कोई चीज सब उसके ट्रस्ट के अकॉर्डिंग चले, फिर कोई चीज वेस्ट न हो, और तीसरा उसको वर्थवाइल यूज भी करो, ऐसा भी नहीं फंड्स जमा होता रहे ट्रस्ट में और यूज ही ना करो। तो वर्थवाइल यूज करना और वेस्ट भी नहीं करना। तो टाइम के भी मैं ट्रस्टी हूँ। टाइम मैं ऐसे ही फिर वेस्ट कर देती हूँ, एक घंटा गया बिना याद का, ठीक है चला गया, नेक्स्ट आवर ध्यान रख लेते, वो ठीक है। मतलब मेरा टाइम नहीं है ना, किसका वेस्ट जा रहा है।
मोहिनी बहन हमेशा कहते खाली तुम लोग ट्रस्टी सेंटर के नहीं हो, पर शरीर के भी और टाइम के भी ट्रस्टी हो। तो इसलिए बाबा कहते हैं, तो ये है ट्रस्टी। तो तुम बच्चों को जो चाहिए यज्ञ से लेना होता है। सरेंडर्स जो होते हैं उनमें नियम है कि जो भी आता है, चाहे घर का भी आता है, यज्ञ में डाल देते हैं, फिर यज्ञ से हमें जो मिलता है। और कोई से लेकर पहनेंगे तो फिर वह याद आता रहेगा। एंड वो नियम सब जगह लागू होता है। किसी ने कहा कि हमको ना ये हमारे ऐसे कोई रिलेटिव देता है, करता है, तो क्या करे, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? लेकर अगर उसे हम बाबा की सेवा में यूज करते हैं तो फिर वो उसमें अपनापन नहीं होगा। कि लेकिन स्वयं लेंगे तो अकाउंट होता है उस आत्मा के साथ, कर्म बंधन होता है। What is कर्म बंधन? जिसने दिया होता है उसका जब भी हम लेते हैं उसका संकल्प चलेगा। आज तक बहनों का होता है ना, मेरी शादी में ना ये ना उस परिवार ने दिया था, नहीं आता है, ये वाला गहना है ना हमारे इन लॉज से मिला था या वहां से मिला, मतलब कई इवन कटोरी चम्मच भी भूलते नहीं है कि उसने दिया था। होता है ऐसा? तो फिर उस आत्मा के साथ मेरा कर्म बंधन बढ़ता जाएगा, फिर अगेन वापस, इसलिए देना लेना चलता रहता है। स्टॉप करना है। बाबा अगर मुझे अब फिर कर्म बंधन मैं ले, लेना है, लेना भी है, मुझे सरेंडर करना है, मेरा नहीं है फिर बाबा का। हाँ, फिर बाबा से मुझे मिले कि बाबा के यज्ञ से फिर देंगे। ऐसा हो, ऐसे बहुत है बाबा के ऐसे बच्चे, एकदम मैं कुछ नहीं लूंगी, चाहे फिर वो लौकिक से भी होता है, बाबा के यज्ञ में जाएगा और फिर हम लेंगे। और कोई से लेकर पहनेंगे तो वह याद आता रहेगा। इसमें बुद्धि की लाइन बड़ी क्लियर चाहिए। अब तो वापस जाना है, समय बहुत थोड़ा है, इसलिए याद की यात्रा पक्की रहे, यही पुरुषार्थ करना है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को
बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को और नमस्ते।
बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
Thank you Baba.
शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
पहला पॉइंट है, अपनी उन्नति के लिए है रूहानी सर्विस में तत्पर रहना है।
अपनी उन्नति के लिए रूहानी सर्विस में तत्पर रहना है। जो भी ज्ञान रतन मिले उन्हें धारण कर दूसरों को कराना है। जो भी ज्ञान रतन मिले उनको धारण कर दूसरों को कराना है। दूसरा है अपनी जांच करनी है। कौन सा? हमारे में कोई आसुरी गुण तो नहीं है, ये जांच करनी है। बाबा कहते हैं हम ट्रस्टी बनकर रहते हैं, ये जांच करो। कभी लून पानी तो नहीं बनते, बुद्धि की लाइन क्लियर है। अच्छा, वरदान है कहना, सोचना और करना, इन तीनों को समान बनाने वाले ज्ञानी तू आत्मा भव। कहना, सोचना और करना, इन तीनों को समान बनाने वाले ज्ञानी तू आत्मा भव। अभी वानप्रस्थ अवस्था में जाने का समय समीप आ रहा है, इसलिए कमजोरियों के मेरेपन को व व्यर्थ के खेल को समाप्त कर कहना, सोचना और करना समान बनाओ, तब कहेंगे ज्ञान स्वरूप। जो ऐसे ज्ञान स्वरूप ज्ञानी तो आत्माएं हैं, उनका हर कर्म, संस्कार, गुण और कर्तव्य समर्थ बाप के समान होगा। जो ऐसे ज्ञानी स्वरूप कहना, सोचना और करना समान बनाना, तो इसको कहेंगे ज्ञान स्वरूप। और ऐसे ज्ञान स्वरूप ज्ञानी तो आत्माओं के हर कर्म, संस्कार, गुण और कर्तव्य समर्थ बाप के समान होगा। वे कभी व्यर्थ के विचित्र खेल नहीं सकते, विचित्र खेल खेल नहीं सकते, सदा परमात्मा मिलन के खेल में बिजी रहेंगे। एक बाप से मिलन मनाएंगे और औरों को बाप समान बनाएंगे। तो ज्ञान, ज्ञानी स्वरूप मतलब ज्ञान स्वरूप अर्थात कहना, सोचना और करना बाप समान, और व्यर्थ के विचित्र खेल नहीं खेल सकते।
परमात्मा खेल में बिजी रहेंगे, परमात्मा खेल, परमात्मा मिलन के खेल में बिजी रहेंगे। तो आज का समान होगा, मैं ज्ञानी तो आत्मा हूँ, तो ऑटोमेटिक याद रहेगा। ज्ञानी तू का मतलब है कहना, सोचना और करना एक जैसा है। जो मैंने कह दिया, जो मैंने सोच लिया, देखो हम तो बहुत कहते कथनी और करनी, दुनिया में सिर्फ दो जन को मानते, कथनी और करनी, और बाबा कहते सोचना और करना। सोचते बहुत है, इनफैक्ट जो घाटा है ना वो सोचना और करने में है। आज मैंने इतने पूरा दिन सोचा, वैसे किया, ठीक है, तो ये करना है। स्लोगन है, सेवाओं का उमंग छोटी छोटी बीमारियों को मर्ज कर देता है, इसलिए सेवा में सदा बिजी रहो। सेवा का उमंग छोटी छोटी बीमारियों को मर्ज कर देता है, इसलिए सेवा में सदा बिजी रहो। ठीक है, तो आज का वरदान।